Hello friends, welcome to SITARAM IAS YouTube channel. Today we will discuss test number 11 and this is test series for prelims 2023 of Vision IAS and test number is 3795. आपको ध्यान रखना है कि कौन-कौन से क्वेश्चंस यहाँ से इंपॉर्टेंट हमारे लिए बनेंगे और किस तरह से हमें वो जो नॉलेज है हमें एसेस करना है यहाँ से, और हमारे जो पहले का जो नॉलेज है उसमें उसको इंक्लूड कर लेना है। बाकी इसमें ज़्यादा फोकस करने की कोई ज़रूरत यहाँ पे आपको नहीं होनी चाहिए। आपके स्टैटिक नोट्स जो आपने पहले से रख रखे हैं, जो आपने पहले से रिवाइज कर रखे हैं, मैं उम्मीद करता हूँ आप उनमें थोड़ा सा एडिशन कर लेंगे और उनके बेस पे क्वेश्चन कर लेंगे। इसका जो पीडीएफ है आपको Telegram CHANNEL पे लिंक है और एक नंबर भी आपको शेयर किया है, उस पर आप Telegram करें, WhatsApp करें, आपको पीडीएफ अवेलेबल करवा दी जाएगी, जहाँ से मैंने ये वीडियो के लिए जो पीडीएफ है वहाँ से मैंने यहाँ से कलेक्ट किया है। अब हम चलते हैं क्वेश्चंस पे, कैसे पॉलिटी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो उसी का हमें एक आइडिया आना चाहिए, रफ आइडिया होना चाहिए कि कैसे हमें क्वेश्चंस को हैंडल करना है PRELIMS में। मैंने ये टेस्ट दिया तो मेरा इसमें स्कोर कम आया, because इसमें एक तो मैंने थोड़ा सा रिवाइज नहीं किया था और उसके अलावा ये क्वेश्चंस इसमें ज़्यादातर गवर्नेंस के हैं और गवर्नेंस में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती है जो हमारे फोकस्ड एरिया से थोड़ी सी अलग होती है, ठीक है। तो वो मैंने यहाँ से थोड़ा सा ध्यान कम दिया था, तो इस वजह से मेरा स्कोर तो इसमें कम आया है। आपको आपका देखना है कि आपका स्कोर क्या रहता है, तो वो आपका मेन थीम रहना चाहिए मार्क्स स्कोर करने का। इसके बाद में आगे चलें क्वेश्चंस पे, तो क्वेश्चंस पे आप देखिए कि क्वेश्चन में आपका फर्स्ट क्वेश्चन देखें आप कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। इसका थोड़ा सा रिजोल्यूशन मैं आप क्लियर करता हूँ। हाँ, एक सेकेंड। हम्म, अभी आपको क्लियरली यहाँ पे दिख रहा होगा। और यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन पे हम बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पे है कि यदि किसी पॉलिटिकल पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाता है तो उसके बेनिफिट्स क्या-क्या होंगे। फर्स्ट है आपका कि only one proposer is required to file a nomination. Second statement is two sets of electoral rolls free of cost by Election Commission of India. Third statement is receive land or building from the government to establish their party office. And fourth statement is election symbols of the party cannot be used by any other political party in the polls across India. अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस को देखिए और इसमें आपके जो ऑप्शन है ऑप्शंस को देख के देखिए कि कौन से ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको देखना है कि वन स्टेटमेंट सब में है, बाकी आपका जो स्टेटमेंट है सेकंड वाला जो है वो दो में तीन में है, एक में नहीं है। तो कोई भी स्टेटमेंट आप उठा लो उसको रॉन्ग करने की कोशिश करें। तो उसमें देखिए सबसे पहले थर्ड वाला आप जैसे लेते हैं तो इसमें कहा गया है कि रिसीव लैंड और building from the government to establish their party office. तो ऐसा होता है इलेक्शन कमीशन में जब कोई पार्टी नेशनल पार्टी रजिस्टर होती है तो उसको गवर्नमेंट लैंड या बिल्डिंग प्रोवाइड करती है। इसके अलावा पार्टी को दो सेट ऑफ इलेक्टोरल रोल, जिसे हम बोलते हैं ना मतदाता सूची जितनी भी होती है, वो सब उनके दो सेट फ्री दिए जाते हैं। थोड़ा सा डीप नॉलेज है, एग्जाम में शायद ऐसा क्वेश्चन ना बने, विजन वालों ने ये बना दिया है, VISION IAS कोचिंग ने, तो आप थोड़ा सा देख लें इसको। बाकी ये काम का यहाँ पे नहीं है, दो सेट वगैरह कितना set electoral roll free of cost मिलता है, ऐसा स्टेटमेंट कभी आ, नहीं बनता।
और मुश्किल से ही बनेगा। इसके अलावा भी काफ़ी क्वेश्चंस होते हैं यूपीएससी के पास में ऑप्शन बनाने के लिए। बाकी ये ऑप्शन तो राइट है, थोड़ा सा डीप से उन्होंने उठाया। इसके अलावा only one proposer is required to file a nomination, तो ये भी सही है, एक आदमी ही पार्टी के लिए नॉमिनेशन ले सकता है, ये नहीं कि पूरी पार्टी के मेंबर्स ही वहाँ पे नॉमिनेशन के लिए जाएँ। इसके अलावा थर्ड स्टेटमेंट राइट हो गया, सेकंड भी राइट है, फर्स्ट भी राइट है, और the election symbol of that party can not be used by any other political party in polls across India. तो ये भी सिंपल सी बात है, आपको नेशनल पार्टी जब पोल परफॉर्मेंस के बेस पर बनाई जाती है तो वहाँ से ये चीज़ें ऑब्वियसली आपको पहले से मालूम होती है। तो थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट आप जब राइट करेंगे तो यहाँ पे ये भी थर्ड फोर्थ राइट है, यहाँ पे भी थर्ड फोर्थ राइट है, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड थोड़े से अनऑब्वियस से स्टेटमेंट थे, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए था कि ये चार ऑप्शंस के राइट है। बस इंपॉर्टेंट जो थे वो थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट थे। यहाँ से आप क्वेश्चन जो आएगा वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन है सेकंड, कैग के बारे में कहा गया है। अब कैग के बारे में हमें कौन कौन सी चीज़ें पहले से मालूम है, तो वो हमें मालूम है इसका आर्टिकल 148। इसके अलावा ये रिपोर्ट किसको देता है, ये प्रेसिडेंट को देता है। प्रेसिडेंट इसको फिर पार्लियामेंट में, प्रेसिडेंट पार्लियामेंट में उस रिपोर्ट को आ, कह सकते हैं कि आ, सामने रखता है, कह सकते हैं कि पार्लियामेंट की जो सेशंस होते हैं वहाँ पे पार्लियामेंट के फ्लोर पे उस रिपोर्ट को प्रोवाइड करता है। इसके अलावा और क्या चीज़ें होती है कि इसकी सैलरी वगैरह कैसे होती है, तो इसकी सैलरी जो सुप्रीम कोर्ट का जो जज होता है उसके इक्वल होती है। और कौन सी इन्फॉर्मेशन आपको मालूम है, तो ये जो एक होती है पीएसी जो कमेटी होती है ना, जिसको बोलते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी, इसका एक फ्रेंड एंड फिलोसोफर टाइप में हेल्प करता है, असिस्ट करता है इसको वर्क करने में। एक चीज़ तो ये होती है। इसके अलावा इसको हटा कैसे सकते हैं, तो इसके हटाने के लिए जो प्रोसीजर है वो आपका कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है कि किस तरह से इसको हटाया जाएगा। तो उसको जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के जज की सैलरी है ऐसी सैलरी दी, दी, दी जाती है, इसका जो रिमूवल है कैग का वो भी उसी तरीके से होता है। और इसके अलावा कोई भी चीज़ आपको अगर जाननी है तो आप गूगल सर्च कीजिए, वहाँ से आपको पता चल जाएगा। दोबारा अपॉइंटमेंट के लिए इनको अलाउ नहीं होता है, रीअपॉइंटमेंट नहीं होती है, ठीक है। और इसकी जो सैलरी और अदर सर्विस कंडीशन जो होती है पार्लियामेंट डिसाइड करती है सैलरी वगैरह को, ठीक है। और सैलरी कहाँ से दी जाती है, इसकी सैलरी जो है आपकी consolidated fund of India CFI से प्रोवाइड की जाती है, और सैलरी जो है इक्वल्स होती है सुप्रीम कोर्ट की जज के बराबर। इसके अलावा कैग की जगह कोई भी अदर जो मिनिस्टर होता है पार्लियामेंट में इसको रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। अब इतने सारे फैक्ट आपको यदि मालूम है तो यहाँ से आप क्वेश्चन को सिंपली कर सकते हैं अटेंड कि यहाँ से देख लीजिए, he assist the public account committee of the parliament, तो ये असिस्ट करता ही है, सिंपल सी चीज़ है, फर्स्ट स्टेटमेंट आपका राइट है। His salary is equal to जज of Supreme Court, he can be removed by president only in accordance with the procedure mentioned in constitution. तो ये थर्ड तीनों स्टेटमेंट आपके राइट है और यहाँ से आपका ऑप्शन बनेगा डी।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री नीचे रह गया, क्वेश्चन नंबर फोर कर लेते हैं। With reference to process of social audit in India. अब सोशल ऑडिट की बात देखिए, रिसेंटली राजस्थान गवर्नमेंट जो है उसने अभी पंचायती राज पंचायती राज किया, आपका जो नरेगा वर्कर्स जो है, आपका जो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme के जो एक्ट था 2005 का, उसके अंदर जो एम्प्लॉयमेंट दिया जाता है रूरल एरिया में, उसके लिए social audit recently social audit को स्टार्ट किया। ठीक है, अब यहाँ पे आपको देखना है कि दोनों स्टेटमेंट में क्या दिया हुआ है। सेकंड को आप जब ऐसी स्टेटमेंट होते हैं ना जिसमें आपके ऑप्शंस वन टू, बोथ वन एंड टू या नाइदर वन नॉर टू की जब बात आती है, तो वहाँ पे आपको बस इतना ध्यान रखना है कि स्टार्ट अपने को सेकंड स्टेटमेंट से करना है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंस में आ जाते हैं कि हाँ चीज़ें जो है हमारे से, हमारे जो नॉलेज है उससे रिलेटेड वहाँ पे है। अब सोशल ऑडिट जो है एक किस तरह की प्रोसेस होती है ये थोड़ा सा आपको मालूम होना चाहिए कि वहाँ पे आपके जो रिसोर्सेज हैं वो चाहे फाइनेंशियल, जब सोशल ऑडिट की बात हो रही है तो उसका सोशल इंपैक्ट देखा जाता है, तो वहाँ पे फाइनेंशियल हो चाहे नॉन फाइनेंशियल आपके रिसोर्सेज हो, उसका इम्पैक्ट क्या रहेगा जो पब्लिक एजेंसी यूज़ कर रही है, डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स उसके लिए लिए जा रहे हैं और पब्लिक के साथ पब्लिक प्लेटफॉर्म पे उसको शेयर किया जा रहा है, तो उस पर जब एक ऐसी प्रोसेस जिसमें रिसोर्सेज का डिटेल प्रोवाइड किया जाएगा उसको बोलेंगे हम सोशल ऑडिट। अब ये आपकी जो एक्ट था 2005 का, इसमें सोशल ऑडिट का प्रोविजन था, बट गवर्नमेंट्स ने उसको इम्प्लीमेंटेशन करने में काफ़ी टाइम लगा दिया और अब जाके वो इसका इम्प्लीमेंटेशन किया जा रहा है। ठीक है, और मेघालय पहला स्टेट था जिसने इस लॉ को ऑपरेशनलाइज किया और Meghalaya community participation social audit act 2017 में बनाया उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। ठीक है, तो ऐसी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन होती है जो आपको पहले से प्रोवाइड नहीं होती है। कई बार क्वेश्चंस जब आते हैं आपके सामने तो वो नॉलेज आपका बढ़ जाता है। तो इससे आपको थोड़ा सा डिमोरलाइज नहीं होना है कि हमें ये चीज़ तो मालूम नहीं थी तो अब कैसे करें, इतना सारा नरेगा के बारे में पढ़ा और अब जाके पता चला कि सोशल ऑडिट भी उसमें मेंशन था, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप बस उसको ऐड कर लीजिए। ठीक है, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली पास किया है ऑडिट स्कीम जो है मनरेगा के अंदर, और कैग से कंसल्टेशन किया 2011 में, उसके बाद में काफ़ी स्टेट्स ने इसको फॉलो करना स्टार्ट कर दिया। तो सेकंड स्टेटमेंट आपको ऑब्वियस है, ये आपको पता चल गया। फर्स्ट इज की details of both the financial and non financial resources used for development process by public agency are disclosed under the purview of social audit. तो सिंपल सा डेफिनेशन है जो अभी जस्ट मैंने बोला कि फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल दोनों तरह के रिसोर्स उसमें शामिल होते हैं, तो यहाँ से आप बोथ स्टेटमेंट इसके राइट कर सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। नाइदर नहीं, ये आपका सी लगाइए। देन फिफ्थ क्वेश्चन पे चले, as per the provision of consumer protection act 2019 जो है आपका कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट अभी रिसेंटली आपका रिसेंटली है, थ्री ईयर पहले की बात है, तो यहाँ पे कौन कौन सी स्टेटमेंट आपको देखने हैं। तो यहाँ पे कहा है कि central consumer protection authority under the act can suo motu inquire and investigate violation of consumer rights. एक तो ये चीज़ है कि क्या ऑटोमेटिकली वो केसेस को ले सकता है कंज्यूमर कोर्ट अपने जुडिक्शन में उनका जजमेंट पास करने के लिए। इसके अलावा यहाँ पे है a person who avail services for any commercial purpose is not considered a consumer. एक चीज़ ये है तो आपको इसमें ध्यान रखना, बस यही इसमें एक पॉइंट था कि जो आदमी किसी सर्विस को एज ए कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ करेगा तो वहाँ पे वो कंज्यूमर नहीं कहलाएगा। बस ये पॉइंट आपको नोट कर लेना है अलग से कि जो भी आ, कोई भी पर्सन कमर्शियल पर्पज़ के लिए सर्विस यूज़ कर रहा है तो वो कंज्यूमर नहीं है। बाकी अब ये ऐसा क्वेश्चन है कि इसमें आपको ये पॉइंट मालूम है ना कि ऐसा है is not considered a consumer, ठीक है, तो वहाँ पे आपको देखना है ऑप्शंस में कहाँ कहाँ से इसमें बनते हैं। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आप राइट हो जाता है, थर्ड आपका फिर या तो फर्स्ट आपका सही है, थर्ड यहाँ से आपका हट जाएगा, तो ये वाला ऑप्शन आपका बी यहाँ से राइट हो जाएगा। अब central consumer protection authority under act can suo motu inquiry. अब देखो काफ़ी सारी अथॉरिटीज जो होती है उनको ऐसी पावर होती है कि सुओ मोटो वो इंक्वायरी कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं कंज्यूमर राइट्स का, ह्यूमन राइट्स का वॉल्यूशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये सिंपल सा स्टेटमेंट था, बस सेकंड का आपको मालूम होना चाहिए था। तो इसमें देखिए कि अब आपको ये थर्ड स्टेटमेंट देखिए, इसमें आपको कैसे लॉजिक लगाना है कि complaint with the national commission are filed free of cost. अब देखिए जब सूचनाएं सिर्फ देनी है आरटीआई के अंदर तब भी उसका एक मिनिमम चार्ज होता है, ठीक है, जबकि यहाँ पे तो आप देखिए पूरा आ, आ, कह सकते हैं एक तरीके से जस्टिस प्रोवाइड किया जाएगा कंज्यूमर को, तो ये तो काफ़ी लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। और यहाँ पे जो रिसोर्स है, चाहे आप ह्यूमन रिसोर्स कह लीजिए, चाहे आपका इंफ्रास्ट्रक्चर अदर जो है जुडिशरी का वो यूज़ होगा, तो वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे नेशनल कमीशन कंप्लेंट को डील कर सकता है। तो ये स्टेटमेंट आप यहाँ से थोड़ा सा दिमाग लगा के, लॉजिक लगा के इसको एलिमिनेट कर देते हैं और यहाँ से आपका ऑप्शन वन एंड टू राइट हो जाता है। थर्ड क्वेश्चन देख लीजिए कि कौन कौन सी यहाँ पे जो लैंग्वेज है वो एट्थ शेड्यूल में अमेंडमेंट के थ्रू जोड़ेगी। अब देखिए आपका एक तो बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली आपका ये लैंग्वेज आपके सबसे लास्ट में जोड़ी गई और आपके टोटल लैंग्वेज एट्थ शेड्यूल में ट्वेंटी टू हो गई। ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब देखिए संथाली और मैथिली जब जोड़ी गई तो फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट क्या इसमें है, तो जहाँ पे फर्स्ट और थर्ड एक साथ है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो फर्स्ट और थर्ड यहाँ पे है तो ये सी ऑप्शन आपका हो जाएगा। अभी आपको ये ध्यान नहीं रखना कि सिंधी है या कोंकणी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे तो चारों के चारों यहाँ पे ऑप्शन में यहाँ पे हो जाती हैं। तो ये आपका थर्ड क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गया। आगे चले क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें with reference to the one nation one ration card. अब देखिए राशन कार्ड की बात है तो राशन कार्ड आपका चाहे बीपीएल में हो चाहे आप एपीएल में हो, आपका राशन कार्ड तो होता ही होता है। फर्स्ट स्टेटमेंट में कहा है कि families coming under the category of BPL only are eligible under programme. तो ये आप स्टेटमेंट यहाँ से रॉन्ग कर दीजिए क्योंकि ये स्टेटमेंट तो राइट आपका नहीं होता, ठीक है। इसके अलावा सेकंड है Assam is the first state to implement the programme. अब असम नहीं, नॉर्थ ईस्ट की स्टेट नहीं, आपकी जो आ, कह सकते हैं कि नॉर्थ इंडिया की जो स्टेट है वहाँ से इसको स्टार्ट किया गया था, ठीक है। पर्टिकुलर आपको याद हो चाहे नहीं हो कौन सा स्टेट है, लेकिन अंदाजा आप लगा सकते हैं कि हाँ कोई ना कोई नॉर्थ इंडिया का जो है, जो छोटा स्टेट है उसने इसको सबसे पहले इंप्लीमेंट किया होगा। इसके अलावा एक थर्ड स्टेटमेंट इसका देख लीजिए। थर्ड स्टेटमेंट में इसका मेंशन है कि Programme is an endeavour of the ministry of labour and employment. अब लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट का काम नहीं है ये, आपका जो फूड डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड जो है पीडीएस के लिए ministry of consumer and food, public food distribution वाला वो मिनिस्ट्री में वर्क करेगा। तो ये आपका ये भी स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा, असम भी हट जाएगा। तो तीनों को हटाएंगे तो आपका डी ऑप्शन जो है यहाँ से राइट हो जाएगा, one nation one ration card programme से रिलेटेड। आगे चले, क्वेश्चन नंबर है नाइन देख लीजिए, फिर अपन सेवन और एट नीचे देख लेंगे। क्वेश्चन नाइन बात कीजिए नालसा की। अब नालसा क्या है आपका, नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी की बात की जाती है। नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी क्या काम करती है, क्या क्या इसके अंडर, जैसे नालसा है इसके नीचे स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी आती है, फिर उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी आती है। तो नालसा, सालसा, डालसा ये तीन एक हायरार्की में वर्क करते हैं और ये आपकी लीगल सर्विस अथॉरिटी होती है। अब इसका काम क्या होता है कि कुछ फंड प्रोवाइड करेगी स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ को ताकि प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट किया जा सके, और काफ़ी जो कह सकते हैं कि अ, अ, जो आपके फिजिकल वीकर सेक्शन जो होते हैं, इसके अलावा ओल्ड एज जो होते हैं, वुमन होते हैं, इनको काफ़ी फैसिलिटी दी जाती है और इनको फ्री लीगल एड दिया जाता है। इनकी इनकम को ना ध्यान में रखते हुए, ना ही फाइनेंशियल स्टेटस जो है उसको देखा जाता है, उनको फ्रीली लीगल सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। तो यहाँ से दोनों ऑप्शन जो है आपके राइट होंगे, फर्स्ट और सेकंड, और यहाँ से आपका जो ऑप्शन है आपका सी राइट हो जाएगा, क्योंकि ये सिंपल सी चीज़ें होती हैं और ये आपको पहले से मालूम होती है नालसा कैसे वर्क करता है और डालसा और सालसा कैसे काम करते हैं। अब देखिए आपका टेंथ देख लीजिए, फिर अपन सेवन और एट देखेंगे। किसमें कहा है कि ईडी के बारे में पूछा है और इसमें कहा है कि ईडी जो है एक स्टैचुरी बॉडी है जो पीएमएलए एक्ट जो है prevention of money laundering act उसके अंदर बनाई गई या दूसरे एक्ट के अंदर बनाई गई। अब एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि पीएमएलए के अंदर पहले ईडी आया या आपका हम्म, कह सकते हैं कि पीएमएल आया। पीएमएल एक्ट जो है आपका नाइनटीन एटीज़ की बात है, तभी आपका आया था, ठीक है। तो एक तो ये पॉइंट आपको याद है। ईडी कब बना आपका, तो ईडी आपका बना 1956 में। अब देखिए स्टैचुरी बॉडी जो है ये वो है या नहीं है, लेकिन पीएमएलए के अंदर एक तो ये नहीं है, ठीक है। एक दूसरी चीज़ ये है कि ये एक, एक तरीके से आ, कह सकते हैं कि किसी मिनिस्ट्री के अंदर वर्क करता है, एक स्टैचुरी नहीं है, ये उसकी एक यूनिट की तरह काम करता है, ठीक है। और ये जो कह सकते हैं फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1947 जो था, फेरा जिसको बोलते हैं, उसके अंदर इसको बनाया गया था। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आप हटा दीजिए। सेकंड में कहा है कि an enforcement directorate investigating officer can arrest an accused without prior intimation, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट खास याद रखना है कि इसमें प्रायर इंटीमेशन की जरूरत नहीं होती है, सी, सीधा ही जो है यहाँ पे इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर जो होता है ईडी का वो अरेस्ट कर सकता है, ठीक है। ये हुआ। थर्ड आपका it is the only central investing agency that does not require permission for the government to summon और prosecute politicians और government officials for inquiry into economic offences and financial crimes. अब देखिए एक होता है एसएफआईओ, Serious fraud investigation organisation. अब इसको परमिशन की जरूरत होती है, ठीक है, जबकि जो ईडी है इसको परमिशन की जरूरत नहीं होती है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि डज नॉट रिक्वायर, तो ये आपका पॉइंट राइट है। तो टू और थ्री वाला ऑप्शन जो है आपका वो देख लीजिए और आप अपना ऑप्शन जो है उसको राइट कर लीजिए और मैच कर लीजिए आपने क्या आंसर उसका टिक किया है। सेवन्थ क्वेश्चन पे देखिए कि इसमें ट्रिब्यूनल्स के बारे में पूछा गया कि ट्रिब्यूनल्स कैसे कैसे वर्क करती है, कुछ दो स्टेटमेंट्स में दिए हैं, आपसे पूछा है कि नॉट करेक्ट इसमें क्या होगा। अब देखिए the provisions with respect to the tribunals existed as a part of the original constitution, तो ये ओरिजिनल में नहीं था, ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके इसको ऐड किया गया। सेकंड है the parliament is empowered to establish tribunal for the adjudication of the dispute related to public service of local bodies. अब लोकल बॉडीज की जो पब्लिक सर्विसेज होती है उसके डिस्प्यूट में जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए क्या आपको ये देखना है कि ट्रिब्यूनल्स बनाई जाती हैं नहीं बनाई जाती है, पार्लियामेंट की पावर होती है नहीं होती, तो वो स्टेट गवर्नमेंट की पावर होती है कि उनके रिलेटेड क्या क्या कानून बनाने हैं, पार्लियामेंट के पास पावर नहीं होती है लोकल बॉडी से रिलेटेड, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से ये सेकंड स्टेटमेंट हटा देना है, फर्स्ट वाला आपका राइट कर लेना है। इसके अलावा देखिए एट्थ क्वेश्चन है नेशनल अचीवमेंट सर्वे। अब नेशनल अचीवमेंट सर्वे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि नेशनल अचीवमेंट सर्वे होता क्या है। अब नेशनल अचीवमेंट सर्वे आपका क्या है, एक तो नेशनली रिप्रेजेंटेटिव होता है लार्ज स्केल सर्वे स्टूडेंट की लर्निंग का, स्टूडेंट की लर्निंग कह सकते हैं कि कैसे चल रही है, तो उस पर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर वो इसके ऊपर वर्क करती है। और जो एनसीईआरटी है इसने एक असेसमेंट फ्रेमवर्क बनाया है, ठीक है, इसको डेवलप किया है और वो काम करता है नेशनल अचीवमेंट सर्वे के लिए। अब आगे बात करें कि जो सर्वे है इसमें आपके काफ़ी सारे जो स्टूडेंट के बैकग्राउंड को की जो डेटा है उसको कलेक्ट किया जाता है और वहाँ पे परफॉर्मेंस जो स्टूडेंट की रहती है उसको एनालिसिस करके एक रिपोर्ट पब्लिश की जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पहला स्टेटमेंट आपसे दिया है कि it is a comprehensive evaluation survey of student learning competencies at higher secondary and graduation level. अब ये हायर ग्रेजुएशन लेवल वगैरह पे वर्क नहीं करता है, ये आपका जो प्राइमरी और सेकेंडरी जो ऑब्वियसली सिंपल सी चीज़ है कि जो असर रिपोर्ट आपने सुना होगा, ठीक है, और annual status of education report, ये आगे नाम भी लिखा हुआ है इसका, असर रिपोर्ट जो है वो प्राइमरी एजुकेशन के ऊपर फोकस करता है। ऐसे ही आपका नेशनल अचीवमेंट सर्वे जो है ये भी आपका आ, कह सकते हैं कि जो छोटे लेवल जो होते हैं उस पर लार्ज स्केल सर्वे आपके स्टूडेंट की लर्निंग का वहाँ पे कलेक्ट करता है। इसके अलावा नीति आयोग को भी यहाँ से हटा दें क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो इस पर वर्क करती है, तो ये आपका फर्स्ट स्टेटमेंट भी हट गया। सेकंड जो है नीति आयोग को हटा के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन करें, और इसके अलावा ये हाउस होल्ड सर्वे नहीं है, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ से आप डी ऑप्शन इसका लगा लें क्योंकि ये जो असर रिपोर्ट है ये हाउस होल्ड सर्वे होता है, जबकि ये हाउस होल्ड सर्वे नहीं होता है, तो ये थर्ड स्टेटमेंट इसका रॉन्ग है। अब आपके जो टेन क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट किए हैं उसमें देखिए कि कितने क्वेश्चंस आपके राइट और कितने क्वेश्चंस आपके रॉन्ग हैं। और इलेवंथ क्वेश्चन जो है आप नोटा के बारे में अपने नोट्स को रिवाइज कीजिए या फिर आपने कर लिया तो इसका ऑप्शन यहाँ से लगाइए, फिर हम इसका डायरेक्ट आंसर देखेंगे।
अब इस क्वेश्चन में नोटा के बारे में फोर स्टेटमेंट आपको गिवन है। फोर स्टेटमेंट में आप देखिए कि नोटा का मतलब क्या है, नन ऑफ द अबव। ये सुप्रीम कोर्ट की 2013 की रूलिंग के बेस्ड पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने आपकी जो ईवीएम जो होता है उसमें एक अलग से ऑप्शन दिया गया है कि यदि आप कैंडिडेट को जो गिवन है उनको यदि चूज़ करना नहीं चाहते हैं, उनको वोट देना नहीं चाहते हैं, तो अलग से नोटा का ऑप्शन वहाँ पे अवेलेबल करवाया गया। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सिर्फ ये है कि इनमें से कोई कैंडिडेट आपको पसंद नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने सबको रिजेक्ट कर दिया है। एक पॉइंट तो आपको ये याद रखना है। इसके अलावा नोटा यदि ज़्यादा यूज़ हो रहा है और रिमेनिंग जो कैंडिडेट है वहाँ पे रिमेनिंग में जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिलेगा वो वहाँ पे विनर कहलाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए ऐसा कोई स्टेटमेंट दे रखा हो इन चीज़ों से रिलेटेड। तो पहला है fresh poll will be held, तो फ्रेश पोल कुछ ऐसा कुछ नहीं होता है। Constituency will be merged with any of the, ऐसा भी कुछ नहीं होता है। Governor will nominate a candidate after consulting, ये सब कुछ फालतू चीज़ें, शायद डी राइट है। Candidate securing the highest number of votes will be declared elected. अब ऐसी चीज़ें आप देख लीजिए कि यहाँ पे 11 क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट कर लिया है, बाकी आपके बचे 89 क्वेश्चंस जो कि सिमिलर वे में आपके कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप इस पूरी जो TEST SERIES है इसको अटेम्प्ट कीजिए। अचीवमेंट आपका क्या रहा वो चैनल पे ज़रूर शेयर कीजिए। वीडियो की लिंक आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी TELEGRAM CHANNEL पे। TELEGRAM CHANNEL पे पोल भी क्रिएट कर देंगे और इसकी जो पीडीएफ जो है आपको नंबर जो शेयर किया है लिंक में डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, वहाँ से इसको आ, मांग लें। ठीक है, और आप अपना टेस्ट अटेम्प्ट करें और स्कोर को ज़रूर कमेंट में शेयर करें। आगे की जो TEST SERIES है ये टेस्ट मैंने अटेम्प्ट कर लिया है, आप लोग अटेम्प्ट करें और आपके रिजल्ट को ज़रूर शेयर करें। आगे टेस्ट जो हम डील करेंगे इकॉनमी का आपके साथ में मैंने कर दिया है और ये आपका POLITY का टेस्ट है। इसके अलावा आगे टेस्ट जो मैं आपको बता दूं, पहले भी एक वीडियो से मैंने शेयर किया है कौन कौन से टेस्ट होंगे। तो अब टेस्ट आपके बचे इन्वायरमेंट का टेस्ट एक रह गया है, GEOGRAPHY का पहले अपने डिस्कस कर लिया है, और इसके अलावा अब POLITY का आपके टेस्ट जो बचेंगे वो आपका एक टेस्ट नंबर 9 और टेस्ट नंबर 10 है जो 3793, 3794 दो टेस्ट तो POLITY के बचे हैं। इसके अलावा आपके टेस्ट जो बचेंगे वो बचेंगे सिर्फ हिस्ट्री के, जिसमें आपका एंशिएंट मिडाइवल के 2 हैं और मॉडर्न के 3 हैं। तो ऐसे 5 टेस्ट हिस्ट्री के बचे हैं और 2 टेस्ट आपके POLITY के बचे हैं और एक टेस्ट आपका एनवायरनमेंट का बचा है। इसके बाद में हम इनसाइट IAS की जो करंट अफेयर की आ, जो TEST SERIES है उनकी, जो हम जुलाई से लेके और मार्च तक की TEST SERIES जो उनकी है करंट अफेयर बेस्ड उसको करेंगे, क्योंकि स्टैटिक में हम इतना ही कवर करेंगे। तो आपके 5 टेस्ट हिस्ट्री के और 2 टेस्ट POLITY के, 5 और 2 7, और एक इन्वायरमेंट का टेस्ट हम इन्वायरमेंट में इसको नहीं करेंगे, जो VISION की अभ्यास TEST SERIES जो है उसको सॉल्व करेंगे और वहाँ पे आपके साथ में उसके एक्सपीरियंस जो है हमने कैसे अटेम्प्ट किया, आपको कैसे करना है, आप भी कमेंट में अपने एक्सपीरियंस शेयर करें।
और बने रहिए चैनल पे, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, फ्रेंड्स में सब्सक्राइब करवाएं चैनल को, और भी वीडियो को शेयर करें और डिस्कशन जरूर करें टॉपिक्स का, नई न्यूज़ का, करंट अफेयर्स का, जो आपकी PRELIMS में बेनिफिशियल हो सके। Thank you for watching this session. जय हिंद।